नमस्कार मैं प्रवीन सेटी सीटी न्यूस के इस बुलेटीन में आपका स्वागत है और आईए खबरों मढ़ने से पहले एक नज़र डालते हैं अब तक की मुख्य असुर्खियों पर जमशेदपुर के जुकसलाई नगरपाली का शेत्र पहुंची सर्वेक्षन की टीम शेयर को नमबर वन पर लाने में चुटे पता दिकारी जमशेदपुर के साक्ची शितला मंदिर के नस्दीक चला प्रशासन का बुल्डोजर हटाया गया आतिक्रमन सराइकला के खंसावाय में खादी पार्क का हुआ और घाटन राचेपाल ट्रॉप्टी मुर्मुने की शिरकत और मकर संक्रांती के टियोहार पर लोगों में दीगी गजब सी उत्सा बाजार में वड़ी रॉनर और अब खबरेस्तार से और खबरो के शुरात करते हैं जमशेदपूर से स्वच्छता सर्वेक्षन के तैत अपने शेर को नंबर वन पर लाने के लिए सभी नगर निकायो द्वारा जीतोड महनत की जा रही है ताकि स्वच्छता सर्वेक्षन में जमशेदपूर नंबर वन पर आ सके प्रशासन ने अतिकर्वन अभियान चला है इस दोरान अवैद रूप से बसे घरो वा दुकानों पर प्रशासन का बुल्डोजर चला जहां सुरक्षा के दिश्टी कुण से भारी संक्या में प्लिसबल की तैनाती की गई थी अतिकर्मन अभियान का नेत्रित्व सियो महश्वर महतो कर रहे थे जहां शांतेपून तरीके से शेत्र को अतिकर्मन मुक्त कराया गया इदर अभियान का नेत्रित्व कर रहे सियो महश्वर महतो के नुसार उक्त जमीन भवन इर्मानवी भाग को आवन टित की गई है जहां करमचारियो का क्वाटर भवन इर्मानवी भाग द्वारा बनाया जाएगा उन्होंने कहा इस से पहले भी इस स्थान को अतिकर्मन मुक्त कराया गया था जहां दोबारा लोगों द्वारा इस स्थान पर अतिकर्मन कर लिया गया है जिसके कारण प्रशासन दोरा दोबारा शेतर में याभिहान चलाया गया है उनके अनुसार इस इस्थान पर 21 अवैद घर दुकान वा खटाल का कबजा था जिससे धोस्त कर दिया गया है इस दोरान सुरक्षा के दृष्टी कौन से पुलिस बल की तैनाती गी गई थी जहां बिना किसी विवाद के प्रशासन ने शेतर को अतिकरमन मुक्त कराया जोरा भी अभी आचना दिल रहती है कि यहां पर जो जमें खाली है उस पर लोगों के द्वारा व्यद्रोच्च्छ अभी तुद्रमन किया गया है अभी तिलाल में हम लोगों को जो रिपोर्ट है उसके हिसाब से एकीज दुकान है अटाल दुकान मकान जितने भी हैं ये सारे बेंख्या में इस पीज़ है कारिक्रम में पूर्मुख्य मंतरी अर्जुन मुंडा, खरसावा विधायक दश्रत गागराई, जहारकन खादी ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष संजे सेट समेत कई गड़माने लोग मौजूद थे राज जेपाल ने खादी पार के सिद्गांधी संग्राले सूत कताई प्रशिक्षन केंदर का भी उद्खाटन किया तता खादी एक विचार पत्री का भी मोचन किया कारिक्रम के दोरान सूत कताई का प्रशिक्षन प्राप्त करने वाली महिलाओं के बीच प्रमान पत्र का भी वित्रण किया गया कारिक्रम को संबोधित करते हुए राज जपाल तुरॉब्धी मुर्मो ने कहा कि बढ़ती जनसंख्या तथा ग्लोबलाइजेशन के कारण दुनिया में काफी बदलावाया है ऐसे में गाउं के देश भारत में इंट्री ग्रेटेट फार्मिश तथा कोशल विकास को बढ़ावा दे कर ही देश का विकास हो सकता है तथा पलायान रुक सकती है उन्होंने आम लोगों से बच्चों को शिक्षित करने तथा उन्हें आत निर्भर बनाने की भी अपील की कारेक्रम के दौरान अपने संबोधन में अरजुन मुंडा ने कहा कि अब खादी पार्क के माध्यम से वैल्यू एडिशन कर कैसे इसका विकास हो तथा इस्थानी लोगों को रुजगार के साथ अंतराश्टी अस्तर का बाजार मिले इस और सरकार को प्यास करना चाहिए इधर उद्खाटन भाशन देते वे ज्छारकन खादी ग्रामो द्योग बोड के अध्यक्ष संजे सेट ने कहा कि इस खादी पार्क को आदर्श खादी पार्क के रूप में विक्सित किया जाएगा आने वाले दिनों में दुमका तथा सिल्ली में भी खादी पार्क बन कर तयार होगा उन्होंने जमशेदपुर में देश का पहला खादी प्लाजा बनाने की भी गोशना की खादी पार के उद्गाटन के मौके पर स्वरुजगार हेतु दो सो महिलाओं के बीच सोलर सिस्टम से संचालित सूत कताय रिलिंग मशीन का भी वित्रण किया गया बनाने के बाद उसको के से यूज करा जाए और उनका आर्थी को समाजिक निगाज किया जाए इंटिग्रेटर फर्मिंग करके लोगों को रोजगार देना और ज्यादा से ज्यादा इंकम करने के लिए भी ये पोशल को पिकोशित करना इसी दिशा में भी सोचने के जोर रोथे। अस्तर पर बाजार तयार किया जिले के कांडरा चांडिल मार्क पर इसित मानी कोई नदी घाट पर विगत तीन जुलाई को दो चात्रों की हुई मौत मामले में नया मोर सामने आया है। परिजनों ने राज्य के खाद्य आपूर्टी मंतरी सर्युराय से भी गोहार लगाई। पर बुलाया गया था जहां किसी हतियार या भारी समान से उनके सर पर हमला कर दिया गया था। इस बात का प्लासा पोश्ट माटम रिपोर्ट में भी हुआ था। साथ ही पुरे मामले की चार्च करने के बाद इस्थानी आराइटी पुलिस में हत्या के बजाए छात्रों के डूबने का मामला बताते हुए केस तर्च किया था। इसके बाद से आरोपी तीनो चात्र, स्वणिम सिधार्ट, अंकित कुमार और अभिनाव शर्मा को रिमान होम से बेल मिल गया था। जबकि परिजनों की माने तो दोनों चात्रों की हत्या किये जाने के पुखता सबूत भी उनके पास है। इदर मंतरी सरीवराय से मिलकर परिजनों ने पुलिस परशासन पर ढूलमूल रवी अपनाते हुए कारवाई में कुताही बरतने का आरोप लगाया है। पुरी मामले में पुलिस कारवाया धूलमूल है। पुलिस वया हुआ है। नीचे जमीत पर गीर के काम कर रहा है। अगर पुलेगा कि नहीं इस पर स्याइडी जाच होनी चाहिए वास्तों में। जाज में रहा हो रही है, असी थिल हो गई है। तो फिल स्याइडी के लिए लोग आदेस करेंगे। अगर संक्रांती का परवा चुका है और इसे लेकर बाजार में दुकाने सच धच कर तयार है। दुकानों में चूड़ा गुड़ और तिलकुट मोड़ी लड़ू खरीदने के लिए लोग की भीड़ उमड़ रही है। मगर संक्रांती परव की खरीदारी को लेकर दुकानों में लोगों की भीड़ और रही है। मड़ रही है। मगर संक्रांती के बंदे नजर संक्रांत के खादे समागरियों का वित्रण किया। इस दोरान यहां के बुज़रू काफी भावुक नजर आए। बाच्पा महिला मोर्चा की और से यहां कारी करम आयो जित किया गया था जिसमें प्रदेश के मंतरी सरी राए। बाच्पा जिला अध्यक्ष निनेश कुमार महिला मोर्चा अध्यक्ष नीरु सिंग के अलावे बड़ी संक्या में बाच्पा कारी करता उपस्तित थे। इस दोरान मंतरी ने अपने हाथों से बुज़र्गों के बीच तिलकुट चूड़ा तता संक्रांत के अने सामानों का वितरन किया। वहीं बुज़र्ग काफी भावुक नजर आए। बाच्चीत के करम में मंतरी सरीवराय ने कहा कि मकर संक्रांती के पर्व में कोई भी इस से चुता ना रहे यही उद्देश है। यहाँ खुश्यों का पर्व है और यह वैसे बुज़र्ग हैं जिने उनी के परिवार वालों ने त्याग दिया है। ऐसे में समाज के प्रतेक व्यक्ति का यादाई तो बनता है कि इनके सुख दुख का ख्याल रखे। इसी के मद्दे नजर यहाँ पहुँचकर इन बुज़र्गों के साथ संक्रांत की खुश्या मनाई गई है। कल पर सुमकर संक्रांती है तो ऐसे लोग जो अपने घर परिवार से दूर अनाथास्रम में हैं कि एक वाल समाज कर रहा है तो ऐसे लोग वो लगना चाहिए कि इनको समाज पर व्याद करता है। मारी महिला मुर्चा की जीला की अध्यक्ष है, पार्टी की जीला की अध्यक्ष है, हर साल ऐसे अउसरत पर दिनों की बीच में हाकर एक हम लोग समेदना प्रकट करते हैं, उनको भी लगना चाहिए कि समाज पर समय से अगर खुशता है, देखता है, तो इससे इनका मनोबल बढ़े युदासी फोड़ा कम दोगी, यही युदेश है, अचमशेत्पुर की समाजिक संस्था लोग समरपन के द्वारा अपने समाजिक डाइत्व के निर्वाहन हेतू भालुबासा मुखी बस्ती में महिलाओं के बीच संक्रान से जुड़े समानों का वित्रण किया ग तेवहारों को खुशी-खुशी मनाए, कई गरीब तपके के लोग पैसो की तंगी के कारण तेवहारों से अच्छुते रह जाते हैं, जिस कारण संस्था ने या वित्रण कारिक्रम का आयो जन किया है लुक्य समाज के बीच में, के बीच में हम लोग समर्पन ने आज तुसुपुरप के सुभासर पर, लकन सागांती के सुभासर पर हम लोगों ने साड़ी, चावाल, तील, तेल और आदी बित्रंग किया और आगे भी आसां को भी आज काईकरा में सिद्गुडा खास का जो गरीब वनचीत लोगों के बीच में हम लोगों और भी साड़ी तील बातेंगे सबसे पहले पुरे जहरकन वासियों को साथी साथ मकान सागांती की भी अर्दिक बढ़ाई, सुप्ताम देता हूँ मैं कामना करूँगा इस वर्द से भागों से जिनने समाज वनचीत लोगों है लोगों ठीक से रहे हर तोर रमसांती से बनाए अब वक्त चल एक शोड़ी से ब्रेका आप बनने लिए हमाँ साथ तिबबत मार्केट जमशित्पूर में हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी तिबबत मार्केट लेकर आए हैं एक से बढ़कर एक नए डिजाइन के गर्म कपड़े वो भी सस्ता और बेहतरीन गर्म उलेन कपड़े अब आप के पास जेंस जैकेट, लेजर, फूल पोलोवर, लेदर जैकेट, नेता कोट, श्वेट शर्ट के कई रंग एवं डिजाइनों में लेडिस कुर्ती, पंचू, लेडिस के लॉंग सरक जेंस एंड लेडिस के सभी प्रकार के शॉल एंड इस्टॉल और गाडिगन, ब्लैंकेट कई प्रकार के डिजाइन और रंगों में पास सकते हैं लेडिस के लेडिस, टॉप, प्लाउस, कैप्स और भी बहुत कुछ पास सकते हैं कैप्स, गलप्स, मफलर्स, स्मॉल शूज, शॉक्स, पैजामा भी ले सकते हैं करे खरदारी जम कर और सर्दी के मौसम का मजाले घूम घूम कर पिपत मार्केट, गोलमुरी सरकस मैदान, गोलमुरी जमशितपूर जीवन की खुशियों के यादकार पल, आपकी उम्मीदों के साची में जाएं धल आप बनाएं अपने हर मुबारक मौके को एकदम खास और बहतरीन अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसचित, बिलकुल अनूठा, विशाल और बेहत खुबसूरत बैंक्वेट हॉल Celebration Inn शादी विवाह के शुबाफसर हो या हो आपकी मैरिज अनिवर्सरी कॉर्पोरेट गेट टोगेधर हो या फिर हैपी बर्थडे के सुहानी घड़ी बनाएं आपकी खुशियों का हर एक पल खुशनुमा एक एक लमहा, बिलकुल हसीन अपने हर यादगार आयोजन को बनाएं अब और भी शानदार वाउ, आउसम, अमेजिंग, सभी अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस Celebration Inn, a great experience in hospitality संपर्क करें, प्रगतिनगर, बजरंग चौक, कदानी रोट, बारिटी नियमर्सी होस्पेटल, जमशेथपूल पोल 85218-64285-94313-28986 गोलचा साडी सेंटर गोलचा साडी सेंटर, a exclusive showroom of साडी, लहंगा and soup जहां है साडियों का विशाल भंडार सभी प्रकार की साडियां, वे भी होलसेल रेट में गोलचा साडी सेंटर, जहां है एक से बढ़कर एक डिजाइनों के बनारसी, तात, सिल्प, फैंसी साडी, लहंगा साडी शाडी की साडी खरीदनी हो तो गोलचा साडी सेंटर में अवश्य आएं, गोलचा साडी सेंटर सिर्फ साडी ही नहीं, लहंगा की भी है विशाल रेंज, लहंगा पहन कर दूलन लगेंगी और भी खुपसूरत इसके साथ साथ अनिश्टी सूट, सूट की है कई नई रेंज और वेराइटी भी, दूले के परिवार के लिए शट पैंड के गिफ्ट बैग भी उबलब है, बेटशीट, कटन, सभी नामी प्रांड के मिलते हैं गोलचा साडी सेंटर में, हम बनाते हैं आपको खास, हमारा पाली का बाजार, जुकसलाई, जम्शेतपूर Advanced Dental Care Dr. Q.M. हुसेन द्वारा संचालिद, Advanced Dental Care A Multi-Specialty Oral and Dental Clinic जम्शेतपूर में एक ऐसा Dental Clinic, जहां ताद एवं मसूडों से जुड़े सखी प्रकार के रोगों से मुक्ति दिलाई चाती है दादों की स्कैलिंग करवानी हो या रूट कैनल, या फिर दादों की शेपिंग या देंटल सर्चरी तो Advanced Dental Care में करवा सकते हैं वो भी High Tech Technology से, साथ में Well Experienced Dr. हुसेन जी के ट्रीटमेंट से Fixed Tooth एवं देंटल इंपलांच भी करवा सकते हैं रेगुलर चेकप फॉर एड़िटमेंट फॉर देंटल हेल्थ प्रॉब्डम फ्यूचर में दादों में कोई परिशानी ना हो, इसके लिए रेगुलर चेकप करवाएं एड़ांस्ट देंटल केर में, एड़ांस्ट देंटल केर, फिर्स फ्लोर चौधरी आकाश एंकलेव, रोट नम्बर सेवन, बिसाइड बंक फिंडिया, जवाहर नगर, मानगो, जम्शेथपुर्ण एक बार फिर से आपका स्वागत है, सरायकला जिले के अधित्यपुर्थाना शेतर सित, शेरे पंजाब चौक सर्विस लेन पर इसे दो रुई दुकानों में शुक्रुवार देर रात आ समाजिक ततो दौरा आग लगाई जाने का मामला प्रकाश में आया है इस आगजनी की घटना में दोनों दुकान और मशीन पूरी तरह से चल कर खाक हो गए, इस घटना के बाद दोनों दुकानदार मकसूद आलम और मुहमद इलियास दौरा घटना के लिखित शिकायत इस्थाने आधित्तिवुर्थाने में की गई है, साथ इस्थाने पुलिस इस से मामले की च्छानबिन किया जाने की भी मांग की गई है, बताया जा रहा है कि आगजनी की घटना में मकसूद आलम के पचास तक ये रुई कपड़े समेट रुई फाइटर मशीन चल कर खाक हो गए, इसकी कुल कीमत धाई लाख रुपए आँकी गई है, वहीं मौमद सर ये गस बजे जही से दुकान बन करके गिया घर, इन लोग खापी करके सो गिया, पांच बजे में इन लोग को सुचना मिला, कि दुकान आम में आग लग गया, इन लोग आया तो हम लोग देखे पूरा एदम खाक हुआ, कारण के? कारण यही है के मलने के आप हम लोग जानते ने, सर कौन लगा या ने लगा इतना नहीं जानते हैं, सिर्थ यही पांच बजे में हम लोग को ख़बर मिला, हम लोग आए ते देखे पूरा जला हुआ, कितना का लुफान हो सब मिला तो है, लग भख जही से दोनों मिला करके लग भख पाच का कड़ी भी साथ साथ पाच लग अवेतन भुक्तान की मां को लेकर जमशेदपूर के MGM अस्पिताल के आउट सोरसिंग करमचारियों ने जम कर हंगामा किया, अस्पिताल परिसर में ही सभी करमचारी हंगामा करते हुए अस्पिताल अधिक्षा का घंटो पड़ रहा है, जिसे लेकर यावी रोध किया जा रहा है, उन्होंने कहा कि ठेकेदार से पुछे जाने पर उनका कहना है कि सरकार द्वारा पेमेंट नहीं किया गया है, जिस कारण सभी करमचारी अपने आप को काम से दूर रखे हुए हैं, या मामला जिले के तक भी पहुचा है, लेकिन वहाँ भी ठेकेदार द्वारा बहाना बनाया गया, जिस कारण करमचारीों को वेतन नहीं मिल रहा है, इन्होंने कहा कि जब तक उनका वेतन नहीं दिया जाएगा, तब तक सभी करमचारी स्वैम को कारे से दूर रखेंगे। इस परम में ठेकेदार के द्वारा बेतन का भुखतान नहीं किया गया, ठेकेदार से पूझने पर ठेकेदार बोलते हैं कि हमको 13 महीना से सरकार बेतन बिल का भुखतान नहीं किया है, अब इना नोटीस जमशेदपुर के बिष्टुपुर सित को ऑपरेटिव कॉलेज को बंद करने से गुसाई छातर संग ने कॉलेज में शनिवार को जम कर हंगा। चातर संग ने कॉलेज के में गेट में ताला बंदी कर दी, साथ ही को ऑपरेटिव कॉलेज के चातर संग ने जम कर कॉलेज प्रबंदन के खलाफ नारेबाजी की। प्रबंदन के समय ही, अगर कॉलेज बंद रहेगा तो चातर नामांग कन कैसे करेंगे? इसे चातर संग बता आश्की में करेंगा। आट वे से बच्चे लों आ रहे हैं दिरेज दिरे करके और उनका फोन आ रहा है मुझे बार बार कि आज कॉलेज बंद है। मैंने जानकारी ने इमिटी की क्यू बंद है। पहले लगा कि वाज ने ऐसे ही बंद हो और कुछ कारण होगा। पर …चरल और कोच्च बंद कर दिया गया। कि इस नहीं बंद कर दिया गया। अगर आगे से बंद किया जाए तो नोटिफिकेशन वर्किंग डेस से दो जिल पहले मिनिमम लगना चाहिए तागी बच्चों को जाना जाना जमशेदपु के जुकसलाई स्टेशन रोड इस सित ललित मिश्रा मैदान में कॉंग्रेस पार्टी के और से एक बैठा कायोजन किया गया जहां जुकसलाई विधान सभा के प्रभारी अजैसिंग का जोरदार स्वागत किया गया 2019 के विधान सभा चुनाओं को लेकर कॉंग्रेस पार्टी ने अपना कमर कस लिया है पार्टी प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर जैकुमार के नेतरित में सभी पार्टी बदाधिकारी वाकारे करता पार्टी को मजबूती प्रदान करने के लिए संगर्ष शील हो गया है मेदारी पूर वकनी भाते हुए सभी को एक जूट करने का काम करेंगे उनके अनुसार 2018 पार्टी के सदस्यों के लिए काफी संगर्ष का समय है इस वर्ष जी तोड मेहनत कर सभी कॉंग्रेसियों को एक जूट कर 2019 के विधान सभा चुनाओं में अपनी चीत सुनिश्चित क करने के लिए उन्होंने का मरकस लिया है हमारा संगर्ष का बर्ष है और संगठन को इतनी मजबूत करें कि हम जार्खन से लेके पूरे देश में मोदी के जूट और जुमलाबादी सरकार को हम लोग उंखार फेके इसी समंद में आज हम सारे लोग बैटे है हुए है और जमशेदपूर के गोविंदपूर बागबड़ा जलापूरती योजना अंतरगत निर्मित सडक के निर्मान में आनियमितता की जाच की मांग को लेकर सहकार भारती संस्था ने जिला उपाइक्त कारेले में परदशन किया इस समन्द में जानकारी देते हुए सहकार भारती संस्था के सदस से अश्वीनी कुमार सिंग ने बताया कि गोविंदपूर बागबड़ा जलापूरती योजना अंतरगत निर्मित सडक के निर्मान में व्यापक नियमितता बरती जा रही है जिसकी जाँच की मांग को लेकर वे लोग संस्था के बैनर तले जिला उपाइक कारेलाई पर उपाइक से बहिंट करने पहुँचे है अपुर्वी सिमूम जिले के पटमदा शेतर के ग्रामिल जिला उपाइक से मिलकर अपनी समस्याओं से उन्हें अवगत कराया है ए रोड ए रोड गेरवाला हरी मंदिर से बार्ड़ी होते हुए लिंग रोड में रोड तक कम से कम तीन किलमेटर लाग भाग है बीच में जो है बाकी रोड का काम खतम हो गया खाली बीच में जो है इसकूल का जमीन मैरे अवगत बड़ा समस्याओं से बाल भारती सकूल दवारा वारशी खेलकुत प्रतियोगिता का इञ जहन काफी धुमधाम के साथ किया गया जहां छोटे-चोटे बछोने खेलकुत प्रतियोगिता में भाग लेकर उपस्तित अतीधियों शिक्षकों वा अभी भावोकों का मन मोहलिया बच्चों में बौधिक विकास किस परकार से हो साथी बच्चों में मानसिक और शारिरिक विकास को ध्यान में रखते हुए प्रतेक वर्ष स्कूल प्रबंधन द्वारा वार्षिक खेलकुद प्रतियोगिता का आयोजन काफी धूमधाम के साथ किया जाता है जहां चोटे-चोटे बच्चे इस प्रतियोगिता में भाग लेकर सबी को अपनी और आकरशित करते हैं इस इक्रम में इस वर्ष भी जुकसलाई के महिश्वरी मंडल परिसर में बाल भारती स्कूल प्रबंधन के और से वार्षि खेलकुद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया जहां बच्चों ने विबिन तरा की खेलकुद प्रतियोगिता में भाग लिया वही उपस्तित अतितियों के अनुसार बच्चों के शारिरिक, मानसिक, बौधिक विकास के लिए प्रतिवर्ष स्कूल प्रबंधन द्वारा इस प्रतियोगिता का आयोजन होता है जो की अपने आप में एक सराहनी है पहल है, जिससे बच्चे केवल पढ़ाई लिखाई ही नहीं, खेल खुद में भी अपनी प्रतिवा को पस्तित लोग के बीच रखते हैं महीं प्रतियोगिता के उद्खाटन सतर में मास रस्वती की तस्वीर पर उश्प अर्पित की गई, दिप प्रज्वलित वा गुबारा उड़ाकर प्रतियोगिता का शुबारम किया गया, जहां पस्तित अतितियों ने बच्चों द्वारा प्रस्तुत किया गया विबिन प माजी के बच्चे इसमें हैं, इनमें हमारी समाज के, हमारी समाज इसमें सक्री है, हम लोग बच्चों का मांसिक विकास के लिए और खेल कूट का आईजिन करते हैं, यह हर साल आईजिन करते हैं, बच्चा लोग को प्रोस्वान करते हैं, इसमें हम लोग गई हम लोगा दद गंटों में लाब गैरेंटी के साथ इनके इंशुरेंस कंपणी के पैसे भी नहीं मिले घर में पैसों की बहुत तंगी होने लगी तभी मुझे मेरी सहली ने मिर्जा जी भारती इनका नमबर दिया और कुछी घंटों के बाद इंशुरेंस कंपणी का आदमी चेक लेके आ गया मेरे बेटे के अच्छी नोक्री लग गई और मेरी बेटी को बड़े-बड़े घर से रिष्टे आने लगे मैं जिससे प्यार करती थी उसे से शादी करना चादी थी लेकिन क्या करे हमारी शादी के लिए ना मेरे घरवाले राजी थे ना उनके उनकी रजामंदी से हमारे घरवालों ने हमारी शादी बड़े ही धूम धाम से करवा दी खुला चैलेंज मेरे काम को जो कार दे उसे नगत इनाम नौक्री, कर्द मुक्ती, प्रेम लुआ, जादू टोना या करनी पती पत्न में अन्वन, सौतन या दिश्वन से चुपता रा संतान प्राप्ती, विदेश यात्रा में हुकावट, विमारे में दवा न लगना मुट करनी वो वशेकरन स्पेशालिस्ट एक बार अवश्य मिले, चाहे जैसा भी काम हो, हो जाएगा आप या वश्य मिले, मिलजाची भारती, क्योंके दुआ भी तक्दिर बदल रखती है OIIFT, an Orisa Institute of Interior and Fashion Technology, Jamshaper It provides quality education through prominent fashion gurus Courses are designed in the field of fashion designing and interior designing Frequent guest faculty visits from renowned institutes Internationally renowned pattern designer Mr. Erwin K. Zarabkar As an academic director of OIIFT, campus by renowned designers as well as expert houses We have included some more special features which adds feathers in OIIFT throughout the year Enjoy fashion show every year organized by OIIFTians with their creations OIIFT transform your dreams into reality गोल्चा रेडिमेट सेंटर पेश करते हैं हमारा नया शोरूम बाजार गोल्चा नगर पाली का बाजार नियर जुकसलाई गुरुद्वारा गोल्चा रेडिमेट सेंटर वाजिब दाम में मिले सामान अच्छा जी हाँ यही तो है गोल्चा रेडिमेट सेंटर गोल्चा रेडिमेट सेंटर पेश करते हैं जहां आधूनिक फैशन और डिजाइन की हर वेराइटी उपलब्ध है आपके पूरे परिवार के लिए गोल्चा रेडिमेट सेंटर जहां आपको मिलेगा लेडिस के लिए कुर्ती, लहंगा चुन्नी, फैंसी और कामदार रेडिमेट सूट एवं सूट पीस, लेगिंस, जिन्स, टॉप, जेगिंस, ट्राउजर, टी शर्ट, शर्ट, गोल्चा रेडिमेट सेंटर मिलेगा आपको जिन्स के लिए जिन्स, पैंट, ट्राउजर, शर्ट, टी शर्ट, सूट, बलेजर और साथ-साथ तूले राजा की शिरवानी इतना ही नहीं, अगर अपने घर को देना है नया लुक और सजाना, गोल्चा रेडिमेट सेंटर जरूर आना बाजार गोल्चा, करें आपके सपनों को साकार, फिर देर काहें की सरकार, आज ही पधारें, बाजार गोल्चा, हमारा पता, पहला और दूसरा तल्ला, नगरपाली का बाजार, नियर जुकसलाई, गुरद्वारा, जमशितपूर, 0657-229-0093 जमशितपूर में भारत के विख्यात जोतिशा चार्य, स्री महदेव जी, जिनका कई वर्षों का जोतिश में अनुभव है, जो क्रिष्टमूर्ती पधती से आपका जन्मकुंडली देखते हैं, आपको सभी प्रकार की समस्याओं से छुटकारा दिलाते हैं, सौपर्तिश गैरंटी के साथ, कई लोगों ने लाब उठाया है, मेरे बच्चे का पढ़ाई में मन नहीं लगता था, स्री महदेव जी के परामस के बाद, आज मेरा बच्चा अच्छे नमरों से पास हो रहा है, महदेव जी से मिलें और सभी परिशानियों से निजात पाएं, मिलने के लिए संपर्क करें, जैमको, आदित्पूर, साक्ची, सोनारी, मानगो, गोलमुरी, मोबाईल नमबर 987-244-82680, 9430-715730, 970-90-52086, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है, सराइक लाज दिले का अधित्त प्रसित गाईत्री शिक्षा निकेतनी स्कूल का वाशिक मिलन समारों स्कूल परिसर में धूमधाम के साथ मनाया गया, इसमें बड़ी संख्या में स्कूल के शिक्षक शिक्षिकाओं के अलावा करमचारियों ने भी हिस्सा लिया, यहां स्कूली शिक्षक शिक्षिकाओं के लिए कई रंगारंग कारिक्रम आयोजित किये गए, जिसमें नाचकान करते हुए स्कूल की शिक्षिकाओं ने चम कर मस्तिकी, साथ ही इस मौके पर अनिखेल कुद प्रतियों की दाओं का भी आयोजन किया गया, इसके साथ ही लजीज मेंजनों का भी लुट्व लोगों ने उठाया अजमशेदपुर के मानकोई सित कीट्स नैशनल प्ले स्कूल के द्वारा समाज वा पर्यावरण की थीम पर प्रदशनी का अयोजन किया गया, जिसमें छोटे-छोटे स्कूली बच्चों ने अपने अभी भावकों की मदद से अलग-अलग मॉडल्स को तियार कर प्रदशनी का अयोजन किया गया, स्कूली बच्चे अपने अभी भावकों की मदद से इन मॉडल्स को तियार किये, उस स्कूल प्रदशन के अनुसार चोटे बच्चों को अभी से ही अपने शहर की जानकारी दी जा रही है, साथ ही इसके माध्यम से इने पर्यावरण को बचाने तथा स्वच्चता का संदेश दिया जा रहा है. स्वच्चता का संदेशन है, रेलवे स्टेशन है, बहुत सारे जो हमारे इन्वार्मेंट में, उनको बच्चे लोगों को पता चलता है, हम लोग इसमें अपने जमशेदपूर को पर्मोट की है, जिसमें जुबली पार्क भी है, एमेजमेंट पार्क भी है, और हम लोग न एक वर्ष ने वर्ष के आगमन के समय विल्स का आयोजन किया जाता है जिसमें विभीनस परधाओं में स्कूली चातर शामिल होते हैं। इस बार का थीम स्पेस रिसर्च रखा गया था। फाइनल राउंड के दुसरे दिन छातरों के बीच डिबेट का आयोजन किया गया था साथ ही साथ यहां निर्थ्य प्रतियोगिता का भी आयोजन किया गया। इस दोरान स्कूली छातर छात्राओं ने गाने के दुन पर निर्थ्य प्रस्तुत किया, रविवार को इसका समापन होगा जिसमें टेल को स्टेडियम में मुख्य कारिक्रम कायो जन किया जाएगा और इसमें प्रस्तुति देने के लिए बॉलिवूट के गायक भी शहर पहु टेलको खलब के में हॉल में, उसके बाद आद आज रात को पॉफार्मेंस है, एक क्लासिकल डांस है, जो कौलकता से आए हैं पुरा ग्रूप आया है उसके बाद आएंगे नकाश अजीज उन्होंने बहुत सारे फेमस बॉलिवुड गाने का ज़िए पूर के टाटा मुख्य अस्पताल में नव विवाहिता को 95 पतिशत जली हुई अवस्था में भरती करवाया गया नव विवाहिता ओडीशा के रायरंगपूर सुन्दरगड की रहने वाली है इधर लड़की के परिजनों का आरोप है कि उसके ससूर द्वारा दुशकर्म के बाद लड़की को आग लगा कर माने का प्रयास किया गया है नविवाहिता ओडिशा के सुन्दरगड की रहने वाली थी और धाई वर्षपूर उसकी शादी ओडिशा रायरंगपूर निवासी अविनाश खेमका के साथ हुई थी इन दोनों का छे माँ का एक बच्चा भी है शुक्रवार कुनवी वाहिता के घरवालो के दौरा उसे 95% जली वस्था में जमशेथपूर के टाटा मुख्य अस्पताल ने बढ़ती करवाया गया है लड़की की स्थी ती अस्पताल में नाज़ू बनी हुई है लड़की के माईकेवालों के नुसार लड़की के ससूर राम गुपाल खेमका लड़की के साथ लगताः शादी के बाद से इदुशकर्म करता था और लड़की ने इसकी सूशना अपने घरवालों को पूर में फोन पर दी थी लड़की के पती को इसकी चानकारी होने के बावजूद उसने इस पर कोई आपत्ती दर्ज नहीं की लड़की के घरवालों के नुसार लड़की के ससुर नहीं लड़की को आ के हावाले कर दिया है पिलाल पुलिस को सूच ना दे दी गई है, पुलिस पूरे मामले की छान बिन में चुट गई है भावी को सब बताई है कि मेरा ससुर में साथ रेप करता है, और रे करता है बोलके, जब डिसकसन है, सब उसका भाजब को बना ये बत वाट तो जलाद हो गया है वो जबर जसी जला दी है साथ और कल चार मैला पहले यही उस्पिटाल में मेरी लड़की देवालिक से चार दिन पहले पिछे गीरी रिए थी उसका ब्रेन हमरे जुआ था ब्रेन में लगा था उसी टाइम भी यह उसको धका दी थी उसी टाइम भी वो उसको धिये रिए उसको आटेम करी थी क्या कारण क्या है? कारण उसके साथ भी यही घलत समत कर रहा था साथ और जम शेत्पुर के साक्ची थाना शेत्र में HDFC बैंक की महिला करमचारी से बैक की चीन तई हुई जिसके बाद तीन आरोपी उनका बैक चीन आटो से भागने लगे तबी PCRWN ने उनका पीछा किया जिसके बाद बिश्टू बुर्थाना शेत्र के टीमेच अस्पताल के पास आटो पलट गई जिसमें पुलिस ने एक आरोपी को पकड़ लिया और दो फरार हो गए फिलहाल आटो को जब्त कर लिया गया है और महिला का बैक भी जब्त कर लिया गया है अपरादियों की ग्रिफतारी के लिए चापे मारी की जा रही है विष्टू बुर्थाना प्रभारी ने बताया कि HDFC बैंक की महिला करमचारी से तीन अपरादी उनका बैक चीन कर फरार हो गए थे जिसके बाद ततकाल पुलिस ने उनका पीछा कर उनको पकड़ लिया जल्दी दो और लोगों की ग्रिफतारी कर ली जाएगी तो अचानक तीन उचक के दूचक कर उनका पर्स चीन कर भागने लगा और अगे में उसका अदोस्त aik हरा था थोड़े चाहरे साह assessment के चार्ट बागा लौना के बहुझे वर्फो ढहरे तेजी से भागना चाहां तो उसके घारी बैंस हो ल्यर चमशेत्पुर के मानगु आजान नगर इमाम बाड़ा के नस्दीक पुलिस पब्लिक मीट कायोजन किया गया जिसमें CTSP प्रभात कुमार ने शिर्कत की इस पुलिस पब्लिक मीट में थाना शेत्र के स्थाने लोगों ने पुलिस के समक्ष अपनी अपनी समस्याओं को रखा इस समन्द में लोगों को संबोधित करते वे CTSP प्रभात कुमार ने कहा कि लोग पहले जिम्मेदार बने लोग अपनी जिम्मेदारी से भागते हैं जिससे ही काफी समस्याओं समाज में उत्पन होती है अपने बच्चों को बच्चे को life के साथ इतना बड़ा इतना वा रिस्क मत खेलिए ऐसे करके जिसे सरक है सरक पर आप देखेंगे लोग civic सेंस भूल चुके हैं अपने घर को तुछ समझते हैं घर के बाहर जितनी जमीने हैं उसको समझते हैं यहां तो जितना गंदगी फैलादो जितना जाम कर दो जितने मतलब किसी प्रकार का कोई रिस्पेक्ट नहीं है दूसरों के लिए यह सब चीजे जब इनकलकेट किजिएगा तभी आपका समाज अच्छा होगा तो उससे और आगे राज अच्छा होगा देश अच्छा होगा जो भी चीज होती है डिवलोप्मेंट की विकास की सुरक्षा की वो सब आपके घर से स्टार्ट होती है कोई बाहर से आपको मैं कितना भी आपको समझा लूँ मैं कितना भी डरा दूँ कितना भी जेल में फर दूँ यह सुधार नहीं होगा जब तक आप घर से नहीं चाहे और जमशेत्पुर के मांगो चेपापूल के समीब AD Medical में नहीं शुल्क चिकित्साशीविर कायोजन किया गया इस सम्मध में जानकारी देते हुए AD Medical के प्रोप्राइटर ने बताया कि TMH के रिटायर डॉक्टर AC जाद्वारा चिकित्साशीविर में नहीं शुल्क चाच की जा रही है और आने वाले दिनों में क्या होगा कि ये डॉक्टर साथ क्या करेंगे कि 50 रुपे मत प्पटास रुपे में डॉक्टर पैशिंट्साशीविर करेंगे तो एक सोचल सर्थिस करने जा रहे थे तो हमने कहा था कि आप यहीं आपके कीजिए और यहां एक सुसर्फिस कीजिए तो यह आने वाले डॉक्टर्स के लिए भी यह बनेगा एक्जैंपल बनेगा जब एटार्मेंट के बाद आप क्या कीजिए एक बहुत ही लो कॉस्ट, पचास रुपे के कॉस्ट पे आप रुकेशन्स को देखे और चलने से पहले एक नज़र डालते हैं अब तक के मुख्य अस्तुक्यां पर जमशेदपुर के जुकसलाई नगरपाली का शेत्र पहुंची सर्वेक्षन की टीम शेर को नंबर वन पर लाने में चूटे पदादिकारी जमशेदपुर के साक्ची शितला मंदिर के नज़दीक चला प्रशासन का बुल्डोजर हटाया गया आतिक्रमन सराइकला के खनसावाय में खादी पार्क का हुआ और घाटन राचेपाल त्रॉपती मुर्मूने की शिरकत और मकर संक्रांती के तियोहार पर लोगों में दीखी गजब सी उत्साव बाजार में बड़ी राउनर इस बुलेटी ने बस इतना ही हम फिर मिलेंगे नहीं ख़बरों के साथ तब तक के लिए हमें दीज़े इजाज़त और में सक्ताव यार इस primeira, प्राइब लोगों में आचेपाल की शिलेटी के लिए ख़बरों में भंजों के लिए ख़बरों में के लिए नहीं हम पेले टिए बसे बसे इस परे बसे हम, कै रहाँड़के तेखका के जब रबसे की जबलार में हैं